छत्तीसगढ़ छात्रावास की नई वैकेंसी, साथ ही साथ इसमें शिक्षक भर्ती भी निकाली गई है, वो भी ये बस्तर जिला से यह वैकेंसी निकाली गई है। विज्ञापन तेरह अप्रैल 2023 को जारी किया गया था और इसकी अंतिम तिथि है कल, यानी 12 मई 2023 तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं, वो भी ऑफलाइन के माध्यम से है। भर्ती की प्रक्रिया लिए जा रहे हैं। तो इसमें छात्रावास अधीक्षक और अतिथि शिक्षक की वैकेंसी निकाली गई है। तो अलग अलग विद्यालय की यह वैकेंसी है। तो एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय की यह वैकेंसी निकाली गई है। तो इकसठ टोटल पदों की यह भर्ती है। तो इकसठ पदों की यह भर्ती है। जैसे टीजीटी इसके लिए स्नातक एक विषय में, किसी एक विषय में होना चाहिए, साथ ही साथ पचास प्रतिशत अंकों के साथ होना चाहिए। और बात करते हैं पीजीटी, इसके लिए भी वही है। पीजीटी के लिए भी किसी एक विषय में, जिस भी विषय में आप लोग आवेदन कर रहे हैं, स्नातकोत्तर होना चाहिए और अंग्रेजी माध्यम से आप लोग अगर हैं तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। और शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो स्नातक पास होना चाहिए और साथ ही साथ किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर पास भी होना चाहिए और बीएड डीएड उत्तीर्ण हैं तो आपको प्राथमिकता दिए जाएंगे और अनुभव है तो उसके लिए भी प्राथमिकता अलग से दिए जाएंगे। तो फ्रेशर अभ्यर्थी शिक्षक के लिए एक अप्रैल 2023 से इक्कीस से साठ वर्ष और छात्रावास अधीक्षक के लिए छब्बीस से पैंतालीस वर्ष और सेवानिवृत्त शिक्षक इसके लिए अधिकतम पैंसठ वर्ष दिए गए हैं। तो चयन की प्रक्रिया शैक्षणिक योग्यता, अनुभव और साक्षरता के आधार पर लिए जाएंगे और चयन के लिए समिति भी बैठा मतलब बनाई जाएगी। और देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से रहने वाला है। और आपका जो कि सैलरी की बात करें यानी वेतन, तो पीजीटी और टीजीटी, तो पीजीटी के लिए 320 प्रति कालखंड के हिसाब से पैंतालीस हज़ार और टीजीटी 300 के हिसाब से देखा जाए तो बयालीस, तो ये अधिकतम है पैंतालीस और बयालीस। और कालखंड पाँच से छः कालखंड अधिकतम रहने वाला है। छात्रावास के लिए प्रतिदिन बारह सौ के हिसाब से छत्तीस हज़ार रहने वाला है। तो अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं और चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि इसी तरह की जानकारी आप लोग तक मिल सके। और कुछ इस महत्वपूर्ण जानकारी है दस्तावेजों का तो देख लीजिए।